नंबर थ्री में इन्होंने बोला है Naina was given one and half piece of cake and Najma was given one and one third piece of cake. एक तो पूरा दिया गया है ना, उसके बाद वन थर्ड एंड एक के साथ हाफ और cake. Find the total amount cake was given to both of them. तो सिंपल इनमें फाइंड आउट करना है, इनको टोटल करना है। तो पहले मिक्स से हमें इसमें प्रॉपर में कन्वर्ट करना है एंड उसके बाद इनको ऐड करना है। तो चलो इसको करके देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल लिखो cake was simple cake taken by, लिख लो केक टेकन बाय नैना। कितना लिया था उन्होंने? One is one by two. Answer हो जाएगा टू वन जा two, two plus one three by two. Mix से मैंने सिंपल में कन्वर्ट कर दिया। अब केक किसके द्वारा और लिया गया? टेकन बाय नजमा। नजमा ने कितना लिया था? One is one by three. इसको सिंपलेस्ट करोगे तो थ्री वन जा three plus one four by three. तो टोटल लिख दो, total what will be the total? Three by two plus four by three. Answer हो जाएगा टू और थ्री का एलसीएम सिक्स, सिक्स टू से डिवाइड करो सिक्स को, टू थ्री जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, टू फोर जा एट, कितना हो जाएगा सेवनटीन अपॉन सिक्स। अब जब ये सेवनटीन अपॉन सिक्स हो गया तो as is this is improper है ना, ट्वेल्व प्लस फाइव इज, हाँ ये हो गया। ठीक है, हमने इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया। तो लिख सकते हो आप therefore the consumption of cake is two three by six, two five by six. ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है फिल इन द बॉक्सेस। इससे पहले वाला जो एक्सरसाइज था उसमें भी ऐसे ही क्वेश्चन थे, है ना, बट यहाँ पे क्या है, यहाँ पे डिनोमिनेटर इज डिफरेंट, उसमें डिनोमिनेटर सेम थे। तो बस सिंपली आपको क्या करना है, देखो ये माइनस है, यहाँ जाके प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे लिख सकते हो आप, मैं यहाँ पे समझा रही हूँ। जैसे यहाँ पे लिखा वन बाई फोर, ये माइनस है तो यहाँ पे आएगी plus five upon eight. As we know eight and four का एलसीएम क्या होता है, एट हो जाएगा। फोर टू जा एट, टू वन जा टू, प्लस एट वन जा एट एंड वन फाइव जा फाइव, तो आंसर हो जाएगा सेवन अपॉन एट। तो यहाँ पे लिख सकते हो सेवन अपॉन में एट। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर बी, यहाँ पे भी माइनस है, ये इधर आके प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखो वन बाई टू माइनस है तो plus one by five. And एक और तरीका बताती हूँ, देखो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हो, फाइव वन जा फाइव, टू वन जा टू प्लस टू अपॉन में फाइव टू ज़ा टेन, आंसर आ जाएगा five plus two seven upon ten, तो सेवन अपॉन में ten. Question number C, one by two में से आपको क्या सब्ट्रैक्ट करोगे कि वन बाई सिक्स हो जाएगा। अब ये प्लस है तो यहाँ आके माइनस हो जाएगा। आप सिंपल यहाँ पे लिखो one by two minus one by six. अब दोनों का एलसीएम लोगे तो क्या हो जाएगा, ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, सिक्स वन जा सिक्स, माइनस सिक्स टू जा ट्वेल्व, टू वन जा टू, आंसर आ जाएगा फोर अपॉन ट्वेल्व। तो यहाँ पे लिख सकते हो फोर अपॉन ट्वेल्व। तो इतने easy तरीके से हमने question number A B C कर लिया, ठीक है। आप चाहें तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में भी कर सकते हैं, टू, टू टू ज़ा फोर एंड थ्री, थ्री सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, है ना, तो टू बाई सिक्स हो जाएगा यहाँ पे, बट ये भी ठीक है, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव पे मूव करते हैं। इसको कर देना यार, two by four, two by six ही कर दो, है ना, फोर बाई ट्वेल्व के टू बाई सिक्स कर दो, ये सिंपलेस्ट फॉर्म रहेगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। फाइव में करना है complete the addition and subtraction box. Addition and subtraction box देखो ऐसे ऐसे तो हमें सब प्लस करना है, ऐसे ऐसे सब्ट्रैक्ट करना है। सिंपल सा देखो, डिनोमिनेटर सेम है तो टू प्लस फोर सिक्स, तो सिक्स अपॉन थ्री हो जाएगा। One by three, two by three, denominator is same तो one plus two is three by three. अब देखो, अब यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करना है, देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम है तो सिंपली टू में से वन को सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या है, वन बाई थ्री आ जाएगा। अब यहाँ पे भी डिनोमिनेटर इज सेम तो फोर में से टू गया तो टू बाई थ्री। अब यहाँ पे भी डिनोमिनेटर सेम तो सिक्स में से थ्री गया तो थ्री बाई थ्री, है ना। हालांकि यहाँ पे इसको आप सिंपलेस्ट फॉर्म में भी कर सकते हो, यहाँ पे हो जाएगा वन, यहाँ पे भी हो जाएगा वन और यहाँ पे हो जाएगा टू, है ना। इसी तरीके से बी है, बी में यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम था, यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम नहीं है, तो हमें क्या करना है, पहले ऐड करो, टू और थ्री का एलसीएम सिक्स हो जाएगा तो यहाँ पे लिख दो सिक्स, टू थ्री जा सिक्स होता है, थ्री वन जा थ्री, तो यहाँ पे लिखो थ्री प्लस थ्री टू जा सिक्स, टू वन जा टू, आंसर हो जाएगा फाइव बाई सिक्स, है ना, फाइव बाई सिक्स। सेम इसमें one by three and one by four, इसमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके देख लेते हैं, फोर वन जा फोर प्लस थ्री वन जा थ्री अपॉन में ट्वेल्व, आंसर हो जाएगा सेवन बाई ट्वेल्व। अब यहाँ पे देखो क्या करना है, सब्ट्रैक्शन है, डिनोमिनेटर डिफरेंट है, तो यहाँ पे लिखो पहले तो सिक्स, क्योंकि थ्री और टू का एलसीएम सिक्स हो जाएगा, एंड थ्री टू जा सिक्स, तो यहाँ पे लिखो टू थ्री जा सिक्स ना, तो थ्री वन जा थ्री थ्री टू जा सिक्स तो माइनस टू, आंसर हो जाएगा ये वन बाई सिक्स। अब यहाँ पे one by three plus one by four को माइनस करना है ना, तो यहाँ पे लिख सकते हो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करोगे तो four minus three one, one by twelve आएगा इसका आंसर, ठीक है, वन बाई ट्वेल्व, क्योंकि फोर थ्री जा ट्वेल्व होता है। अब यहाँ पे सिक्स और ट्वेल्व का एलसीएम ट्वेल्व हो जाएगा, है ना, जब ट्वेल्व हो जाएगा तो सिक्स टू जा ट्वेल्व होता है, टू फाइव जा टेन, टेन में से सेवन जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा three and three by twelve is one by four. तो ये था क्वेश्चन नंबर फाइव। आई होप समझ में आएगा। जस्ट जिनमें डिनोमिनेटर सेम नहीं है ना, इससे पहले हम जितने भी क्वेश्चन करें उसमें डिनोमिनेटर सेम नहीं थे, उसी तरीके से इनको solve कर लेना है। That's it. Now question number six पे मूव करते हैं। सिक्स में इन्होंने बोला है a piece of wire seven by eight metre long broke into two pieces. Seven by eight को उन्होंने दो पीसेस में तोड़ दिया। एक पीस का जो मीटर है वन बाई फोर है, सेकेंड हमें बताना है कि वो कितने मीटर होगा, तो इसको करके देखते हैं। सिंपली इसमें से ये सब्ट्रैक्ट करना है। सिक्स टोटल लेंथ कितनी है, total length of wire equals to seven upon eight metre. First part कितना था, वन बाई फोर मीटर, है ना, फर्स्ट पार्ट वन बाई फोर, तो रिमेनिंग कितना रहेगा, इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो। Write down remaining part equals to seven upon eight minus one by four. Answer आ जाएगा एज एट एंड फोर का एलसीएम एट होता है, एट है तो एट वन जा एट, वन इंटू सेवन करोगे तो सेवन माइनस फोर टू जा एट, टू वन जा टू, आंसर हो जाएगा five upon eight. As simple as that. तो आप लिख सकते हो कि, अ, जो सेकेंड पर therefore second parts length is five by two. Now question number seven करते हैं। सेवन में इन्होंने बोला है Nandini house is nine upon ten kilometre from her school as she walked some distance and then took a bus for one by two kilometre to reach the school. How far did she walk? तो अब इसमें क्या करना है, इसमें भी हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्शन ही करना है, क्योंकि इतना किलोमीटर अगर इसका स्कूल, स्कूल है, कुछ दूरी अगर वो वॉक करती है, इतना बस से जाती है, तो फिर कितना दूर उसने वॉक किया, तो इसी इसी से फाइंड आउट करेंगे सब्ट्रैक्ट करके। Between distance between school and house कितना था, equals to nine upon ten kilometre, right, यही तो डिस्टेंस है ना, हम्म, इतना ही डिस्टेंस है। अब क्या करना है हमें, डिस्टेंस उसने कवर्ड कितना किया, डिस्टेंस कवर्ड बाय बस, है ना, बस से उसने कितना कवर किया, वन बाई टू किलोमीटर, तो रिमेनिंग डिस्टेंस Remaining distance क्या हो जाएगा, nine upon ten minus one by two. Take LCM, ten and two का एलसीएम टेन, टेन वन जा टेन एंड वन इंटू नाइन नाइन माइनस टू फाइव जा टेन, फाइव वन जा five, nine minus five is four by ten and four by ten का सिंपलेस्ट फॉर्म हो जाएगा टू टू जा एंड फाइव टू जा, two by five kilometre. That means write down therefore distance covered by walk is 2 by 5 kilometer. This was the 7. Next move करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पे। क्वेश्चन नंबर 8 में इन्होंने बोला आशा एंड सैमुअल ने, Asha and Samuel have book shelves of same size partially filled with books. Asha ने फाइव बाई सिक्स फुल किया है एंड सैमुअल ने two by fifth. Whose book shelf is more by what fraction. तो सिंपल सा हमें ये बताना है कि किसका ज़्यादा, किसके बुक शेल्फ में कितनी ज़्यादा बुक्स हैं एंड किसके में कम है एंड कितने फ्रैक्शन से कम है, और बल्कि साइज जो है सेम है। तो इसको करके देखते हैं। Write down Asha's shelf equals to five by six, Samuel shelf is two by five. LCM क्या हो जाएगा, सिक्स एंड फाइव का थर्टी। तो बस यहाँ पे इसको चलो उस तरीके से करते हैं, five by six into equals to आ रहा है थर्टी, तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी एंड फाइव फाइव ज़ा twenty five and two by five equals to thirty, five into six thirty, two into six is twelve. तो जस्ट एड ऑन कर दो, twenty five on thirty plus twelve upon thirty, twelve plus ये, अ, जो है, अच्छा इसमें एड ऑन नहीं करना था, बताना था ना। तो as you can see denominator same है, तो ट्वेंटी फिफ्थ इज बिगर, तो किसके पास ज़्यादा है, ट्वेंटी फिफ्थ जो बिगर है दैट मीन्स ये इक्वल होगा five by six is bigger than two by five. किसकी ये फाइव बाई, अ, जो ट्वेंटी फाइव बाई थर्टी है आशा, दैट मीन आशा की बुक सेल्फ जो है वो ज़्यादा है देन द सैमुअल। तो यहाँ पे सिंपली आप लिख सकते हो so Asha book shelf is more covered than Samuel.
डिफरेंस कितना आ रहा है, कितने से ज़्यादा है, डिफरेंस मीन्स सब्ट्रैक्ट कर दो, 25 माइनस 30 माइनस 12 अपॉन 30, इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आ जाएगा, 13 upon 30, as simple as that. तो this was the question number 8। Last question 9 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 है, Jaydev takes 2 and 1/5 minute to walk across the school ground, जबकि राहुल को कितने समय लगता है, 7/4 minutes to do the same चीज करने में। Who takes less time by what fraction. तो सिंपली ये भी लिख दो यहाँ पे, इस क्वेश्चन को यही solve करते हैं। Write down Jaydev take 2 and 1 5, तो ये हो जाएगा सिंपल फॉर्म, 2 5 2 से 10 प्लस 1 11 बाई 5 मिनट्स, राइट। Rahul take 7 by 4 minute. Difference क्या आ रहा है, difference is 11 upon 5 minus 7 by 4। As you can see कि डिनोमिनेटर इज डिफरेंट, तो इसको हम इस तरीके से करते हैं, टेक 5 एंड 4 का एलसीएम 20, 5 5 5 4 जा 20 एंड 4 इंटू 11 इज 44 माइनस 4 5 जा 20, 5 7 जा 35। इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना आएगा, आ, ये 14 माइनस 9 इज, 9 ही आएगा, है ना, 9 अपॉन 35। दैट मीन्स कि राहुल दस, Rahul takes less time which is 9 by 35 minute. ठीक है, that was the question number 9 and chapter number 7 का exercise 7.6। This is the last exercise. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी तो उसको प्लीज़ कमेंट करना बिना कुछ सोचे, मैं उसका वीडियो या फिर रिप्लाई करूंगी जैसे होगा, बट आपको सोल्यूशन जरूर प्रोवाइड करूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Till then do like, share and subscribe to my YouTube channel. Bye bye, have a nice day.